आप ललीत रविंद्रा डोंग्रे, मायलाइस्टाइल बिजनस में इंटरनेशनल टीम कोर्डिनेटर प्लस गोल्ड एचुर हूँ दोस्तों, लेकिन आज जो आप देख रहे हो, आज जो आप सुन रहे हो, यह इंसान आज आज आपके सामने बैठा है दोस्तों, इसको ना कॉ जिसका नालेश्टा लेकिन आज यह आपके सामने बैठा है, यह सारी ताकत, आज आपने जो यह प्लान प्रेजेंटेशन सुना है दोस्तों, यह प्लान प्रेजेंटेशन की है, कि एक साधारन इंसान भी आज आपके सामने आके यह बिजनस ऑपर्चुनेटी में आज प्र रहो दोस्तो जाग जाओ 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 जैसे टीवी पे हमारे पास एक एड़ोटाइज आता है जागो ग्राहक जागो वैसे अभी इंडिया में बोलने की ज़रूरत आ गई है जागो इंसान जागो क्योंकि लॉक्डाउन ने अच्छे-च्छे को जोर का जटका सही में जोर से दिया है और शायद उन लोगों को सबसे जोर का जटका मिला है जो हाई लेवल की सैलेरी बेस पे थे जो हाई लेवल की पोस्ट पे थे और जिनके बड़े-बड़े बिजनस थे उन सारे लोगों को जिनको लगता था कि ये डाइरेक सेलिंग लेकिन आज बताना चाहूंगा हर एक इंसान को आने वाले दिनों में डायरेक सेलिंग में आना पड़े गा और डायरेक सेलिंग करना पड़े गा दोस्तों क्यूंकि ये कोरों आने सब को बता दिया है कि आप जीना है तो एक income source आपक्यों साथ रहना चाहिए और वो income source process का मेरे बारे में थोड़ी से जानकरी देना चाहूंगा मैं लडी डोंग्रे रहने वाला माहराश्ट्रा नासिक के एक छोटे से आदिवासी तालू के से बिलॉंग करता हूँ जिसका नाम है सताना उस बिजनस से पहले यह मायलाश्टाइल बिजनस से पहले दोस्तों मैं सताना एक छोटे से गाव में रास्ते पे बैट कर मंगल सुत्र में काले मनी पिरोकर दिन का पचास से सो रुपया कमाने वाला एक साधारन रोड़ पती यह मायलाइज टाइल करने का डिसीजन लेने के वज़े से आज आपके सामने करोड़ पती बनके खड़ा है दोस्तों बस एक ड डिसीजन हम लोग अकेले नहीं लेते हैं डिसीजन हम लोग सोच सोच के लेते हैं तो मैंने भी बहुत सारा सोचने के बाद यह डिसीजन लिया लेकिन कुछ चैनों के अंदर कुछ मिनिट्स के अंदर कुछ घंटे के अंदर मैंने यह सोच कर डिसीजन लिया था क्योंकि जबर्दस्ति भी करने की कोशिस करने पड़े तो भी हम लोग करेंगे लिएक हमको मालूम है आज आपको हम जबर्दस्ति भी करेंगे तो कल आपके आने वाली पीडियों के दिन बदलने वाले आपकी जिंदगी बदलने वाली है जैसे मुझे जबर्दस्ति उठा के लेके ग अब खीक स्ब्सक्राइब किया है। चाहोगे सही में मैं जो बोल रहा हूँ ये सच है या नहीं क्या समझना चाहोगे तो मेरा screen sharing का option अगर आप open कर दीजिए सर मैं screen sharing option की तरब जा रहा हूँ एक पाच मिनिट मैं आप लोगों के लूँगा दोस्तो लेकिन पाच मिनिट में ये बता दूँगा कि एक रास्ते पे धूल खाते हुए अपनी जिन्दगी जीने वाला इंसान आज कहा तक ये माईल आइश्टेल के वज़े से पोच गया तो चलिए दोस्तो देखते हैं एक साधारन इंसान की क्या जिन्दगी थी मैं आपको दिखाना चाहूँगा चोटा सा एक लाइफ जर्नी एक पाच मिनिट में मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तो आपको मेरा स्क्रीन दिख रहा होगा तो आप जड़ा सा आवाज दे देंगे मुझे प्लीज कि यस सर दिख रहा है करके क्योंकि अभी मैं वीडियो में आपको ये वो साधारन इंसान ज कमाने वाला इंसान अभी आपके सामने ITC प्लस गोल्ड बनके खड़ा है और ये उसका एक साधारन छोटा सा फैमिली मैं आपको दिखाना चाऊंगा लेकिन आज जो ये तस्वीर आप लोग जो देख रहे हो ये दिखने में बहुत बढ़िया लग रहा है लेकिन इसका पा उसकी मैरेज से स्टार्ट हुई थी उसकी जर्नी दिखाना चाऊंगा मेरा शादी के दिन का फोटो दोस्तों आप देख सकते हो शायद पैचानोंगे नहीं ये आदमी वही है क्या लेकिन ये फोटो की हिस्ट्री बताना चाऊंगा शादी के दिन जो मैंने कपड़े पहने है दोस्तों वो पुराने है मेरे पैर में चपल है सिर्फ शादी के दिन मेरे पास 1,800 रुपए थे जिसमें मैंने मेरी मिसेज को मंगल शुत्र लिया था उसके लिए नए कपड़े लिए थे और एड़ोकेट और बामन ग्रामन को पैसे दिये थे अठरा सो रुपए में पाच लोगों के साथ ये शादी हुआ था मैंने लव मैरेज किया है दोस्तों और पाच लोग थे साइन करने के लिए तो आप समझ सकते हो लव मैरेज वालों को कितना चालेंजे सेहन करना पड़ता है मेरी बीबी के बारे में भी बताऊंगा मेरी मिसेस का नाम वर्शाल अली डोंगरी ये शादी से पहले आपके बंबई में अंबरनात में इसने अपना जिन्दगी गुजा रहा है पूरा अंबरनात में इसने अपना पूरा जिन्दगी गुजा रहा है जो लेडिज ने कभी एक बकेट पानी भी अपने हाथ से नहीं उठाया था वो लड़की मेरे साथ गुजरात में मधुबन सिल्वासा जैसिस चोटे से गाव में मेरे साथ रहती थी एक चोटे से घर में हम लोग रहते थे जहाँ पे अगर तीसरा कोई मेहमान आ गया तो उसे हमें दूसरे किसी और के रूम में सुलाने के लिए भेजना पड़ता था इतने से चोटे से रूम में हमने जिन्दगी बिताई थी मुझे याद है जो बकेट भर पानी नहीं उठाती थी कभी अपनी जिन्दगी में वो दो-दो बकेट भर-बर के पानी लेके आती थी थोड़ा संकेश जी मैं जरा एंट्री फ्री करवा देता हूँ एक मिनिट के लिए तो यह वेटिंग वालों का सब जमेला खतम हो जाएगा है हाँ ओके तो मुझे वो सारे दिन याद थे कि जो एक बकेट पानी नहीं उठा थी वो दो-दो बकेट पानी रूम पे लेके आती थी और वो सारे दिन में देखता था यही सर्विस करते होग मैं बहुत बुरा लग रहा था इसलिए मैं वापस गाव चला गया और गाव में जाके मेरा वही पुराना वाला जिन्दगी मैंने जीना शुरू कर दिया दोस्तों वही जिन्दगी जिसको मैं नहीं चाहता था लेकिन वही जिन्दगी मैंने स्टार्ट क शायत मेरा एरो जाएगा यह देखिए यह मेरी मिसेस और यह मेरा लड़का छोटा सा हमारा यह तीन लोगों का फैमेली ध्यान से एक चीज को आप जरा सा देखना जो दिखा रहा हूं सब रियल यहां पे पढ़िए एक नाम दिख रहा होगा आपको मित्र यह मित्र टेलर करक कि आप नाम दिखा रहा हूं जान बुझ के दिखा रहा हो क्यों दिखा रहा हूं यह आगे की प्रिंट में पता चल जाएगा ये रास्ते पे बैटने हो लाएक साधा रेन इंसाने दो, ये मेरी जिंदगी थी, ये मेरी पिता जी भी यही जिंदगी गुजारे थे, मेरे दादा जी ने भी यही जिंदगी गुजारी, हमारे तीन फिडियों के पास किसी का घर नहीं हुआ क्योंकि यह हमारे बिजनस में स सिर्फ खाने के लिए मिलता था और हालत ऐसी थी अगर आप सबेरे दुकान नहीं लगाओगे तो शाम को आपको घर में राशन नहीं आएगा और मेरे घर पे हर दिन राशन आता था आपके घर में महिने का राशन आता है मेरे घर में हर दिन राशन आता था सुबेर कमाओ शाम को राशन लाओ सुबेर कमाओ शाम को राशन लाओ ऐसी जिन्दगी जिने वाला एक साधारन रोड़ पती आज आपके सामने बैठा है दोस्तों यह वो जगह है यहाँ पे मैंने लिखा है शॉप स्पॉट आप देख सक यह वो जगह है जहाँ पर मैं बैठता था और यह सामने दिखाना चाहता हो एक यूरिनल के सामने मैं मेरी जिन्दगी बिता रहा था यह अभी पूरा पैक किया हुआ है दोस्तों जो ब्राउन कलर का आपको कलर का दिख रहा है स्टाइल यह यूरिनल मैं जब बैठता था अब उतना ही था सिर्फ आधा और उसके सामने मेरी जिन्दकी के दस साल मैंने दोस्तों निकाले है दस साल अभी यह मैं क्यों बता रहा था कि मित्र टेलर को देखो यह देखिए यह मेरा रेड़ आप देख रहे होंगे यह बैठनी का जगा यह यह यहाँ पर आपको यह ब प्राबलम होगया मेरे घर में मेरी मिरी मिसेस का हाथ थोड़ा सा क्रैक हो गया था दोस्तों तो उसके प्लास्टर के लिए 1200 रुपया मुझे चाहिए था जो पूरे सनार गली में मैं जो बैट रहा हूँ यह पूरी सनार गली है वहाँ पे जो मैं बैठता था 1200 रुपया प्लास्टर के लिए ट्रिट्मेंट के लिए हुझे किसी ने नहीं दिया दोस्तो आठ दिन स्केल के साथ मेरी मिसस का हाथ बांध रखा मैंने और आठ दिन में 1200 रुपय का जुगाड करके मैंने उसके हाथ को प्लास्टर किया था वो भी प्रूफ मैं आपको दिखाना चाओंगा कि जो भी है जो चल रहा है वो सच है और ऐसी जिन्दगी जीने वाले इंसान को कुछ सालों पहले दो भगवान मिले दोस्तों कुछ सालों पहले दो भगवान मिले जिनोंने एक रास्ते पे बैटने वाले की पूरी जिन्दगी बदल दी मैं चाहूंगा मेरे उन दोनों भगवान के लिए आप सब लोग अपनी जगे पे ताली बजा देंगे तो बहुत बढ़िया हो जाएगा ऐसे ये मेरे दोनों भगवान हमारे मायल आपस्टेल के जनक मिस्टर प्रवीन जे चंदन सर और जिनों ने मुझे ये बिजनस में लाया दोस्तो ऐसे मानव रुपी भगवान मिस्टर किश्वर जी आयरे सब को दोनों को मैं दिल-दिल से वंदन करता हूँ कि एक रास्ते पे जिसके कोई सपने देखने के आउकाद नहीं थी ऐसे इनसान को ये दोनों भगवान लोगों ने एक ऐसे सक्सेस के रास्ते पे चड़ा दिया जहां पर आभी मैं रुखना भी चाहूँ तो नहीं रुख सकता ऐसी जिन्दगी बनाने वाले मेरे भगवान को दिल-दिल से वंदन और इन लोगों ने मुझे ये बिजनस में लाया दोस्तो और जिन लोगों को जिन लोगों की वज़े से आज मैं यहां बैठा हूँ ITC प्लस गोल्ड बनके ऐसे मेरे ग्रेट पीलर CTC मिस्टर नानाभव कोते जी जो दिख रहे आपको ये हमारे खेत करने वाले इंसान जिनको मैंने ये बिजनस में जब लाया दोस्तो ये इंसान के उपर 16 लाख रुपय कर जा था खेती का सुसाइड करने का टाइम आ जुगा था दूसरे हैं मेरे एंटी सी यंगेस्ट एंटी सी सागर गावंडे सर ये नॉमेनी फैसिलिटी इनके पिता ज जी चल बसे और नॉमेनी फैसिलिटी पे उनका बेटा यहाँ पे आ गया और आज वो एंटी सी प्लस सिलिंग एचिवर है मेरे कोते सर भी जो मेरे फ़स्ट डिस्टिब्यूटर ये बिजनस में वो सी टी सी प्लस सिलिंग एचिवर है और जो बंदा हैंसम आपको दीख रह हरे हैंसमेंवाला एक मातर एंटी सी हमारे मुरारी माली बहुत सारे मेरे लीडर्स मेरे पूरी टीम ने एक रास्ते पर वटने वाले साधारनं इनसान को आज यहा पे लाके खड़ा कर दिया मेरा जर्णी शुरूआ था दोस्तो डारेक्ट सेलिंग में ये बिजनस से आप देख सकते हो तीन लोग सामने बैट रहे हैं आपको दीख रहे होंगे जो एक नंबर पर बैठे उन महाशे का नाम है दोस्तो नहीरे नहीरे सहब बीच में रेट टाये वाले हैं अहीरे सहब और मैं हूँ डोंग्रे हमारे पहले दिन के गरूप का नाम था रे गरूप मतलब नहीरे अहीरे डोंग्रे कॉमेडी करने कॉमेडी वाली बात है आपको भी हसी आएगी जिनका नाम नहीरे था वो आज बिजनस में नहीं है रहे है और उनके साथ डोंगरे डोंगर की तरह इल है जगे पे खड़ा है माय लाइस्टाइल में खड़ा है दोस्तों यह लोगों ने ये बिजनस को शुरुआत किया था और आगे बढ़ता गया जिनके घर में तीन पीडियों में कभी साइकल नहीं आई थी, उस इंसान ने पहला बाइक खरिदा यही बिजनस की माध्यम से, मेरा पहला बाइक हमारे पूरे खांदान में पहला बाइक खरिदने वाल से हमारे साथ पीडियो में जो नहीं हुआ था वो मतलब पहली कार हमारी जिन्दगी में आई पहली मेरी कार इंडिगो दूसरी मेरी कार फिर मैंने बिजनस और बढ़ाया फिर सेकंड कार लिया इंडिका फिर मैंने ये बिजनस से थर्ड कार लिया आइकॉन फोर्ड फिर मैंन दोस्तों उस कार का नाम है, सॉरी, ये पहले बताना चाँगा जाहिलो, पहले मेरी जो भी कार आई, मेरे जो भी घर हुए, सबसे पहला ओपनिंग, मेरे घर का, मेरे कार का, मेरे आपलाईन, Mr. Kishor जाहरे सर के हाथों ही हुआ दोस्तों उसके बाद मैं नासिक शिफ्ट हो गया और नासिक में आज मेरे तीन घर है रोहाउस है कम से कम एक धाई हजार स्क्वेर फिट के एक प्लॉट में मेरे तीन घर है जो अभी फाइनांशियल में रिटायर हूँ इसलिए बोल रहा हूँ य इड़ एज ओफ फुर्टी वन रेंटल बेस पे घर देते हैं लोग रेंटल बेस के घरों में रहते हैं ये उमर में लेकिन मेरे तीन-तीन घर आज रेंटल बेस पे चल रहे है सिर्प माय लाइश्टेन के अशिरवाद की योजी से दोस्तों ये हालत आज मेरी जिंदगी मे चाहूंगा थोड़ा सा आपका वक्त लोंगा ये जो कार है इसका नाम मुझे नहीं लेना आता था दोस्तों आउट लेंडर ये मुझे नाम नहीं आता था तो मैंने दो वर्ड को एक साथ जोडना सिख लिया आउट क्रिकेट का आउट सब को मालू में लैंड मतलब जमीन ये कोई इंसान ने वो कार लिया था पूरा आटोमेटिक कार उस टाइम पे मैंने ये बिजनस में लिया था फिर मैंने इसको भी बेज दिया और आगे फिर मेरा नेक्स्ट कार आया महेंद्रा जाहिलो XCV 800 ये भी कार मैंने यूज किया दो लाग चलाया दोस्तों इसको भी फिर मैंने निकाल दिया और फिर मेरा सात्वा कार आया जो आज भी मेंटेन कर रहा हूँ आप देख सकते हो फिर से मेरे कार का ओपनिंग मेरे दोनों ग्रेट अप्लाइन हमारे एजुकेशनल गुरू मिस्टर बद्रेजी चावान सर और मेरे महा गुरू मिस्टर किशोर जाहिरे सर के हातों ही ओपनिंग हुआ यह मेरा सेवन कार दोस्तों आया मेरी जिन्दगी में मुझे यही बताना है आप सोच नहीं होंगे यह अपनी जिन्दगी क्यों बता रहा है मैं इसलिए मेरी जिन्दगी बता रहा हो दोस्तों क्योंकि मेरे जैसे ये GTS में बहुत सारे लोग होंगे या फिर आपके जान पहिचान में मेरे जैसे ऐसे रास्ते पे भटकने वाले रास्ते पे बैटके जिंदगी गुजारने वाले या कम सैलेरी वाले या दिन में कमा कर शाम को खाने वाले ऐसे बहुत सारे लोग आपके ज जिन्दगी बदल दी है मेरे भगवान मिस्टर किशोर जायरे सर ने आप किसी के भगवान बनके उनकी जिन्दगी बदलने के लिए तैयर हुई है यही कारवा आगे बढ़ाते बढ़ाते मैं आपको बोलना चाहूंगा कि आगे-ागे क्या होता गया देखिए सात्वी कार ले बजाज के एवेंजर 200 पे दोस्तों मेरी जिन्दगी में शुरू हुई ती पैदल उसके बाद छोटा पहला बाइक लेकिन मेरे बेटे की जिन्दगी सीधा शुरू हुआ एवेंजर 200 से फिर उसने पर्चेस किया बुलेट 300 और आज मेरा बेटा जो बाइक यूज कर रहा ह दोस्तों वो है यामा का लेटेस्ट आर बन फाइव ये क्यों बता रहा हूँ क्योंकि मुझे ये आपको बताना है भले ये लली डोंग्रे करोड़ पती के आउलाद नहीं था लेकिन उसके आउलाद 100% करोड़ पती की है ये मायलाइब स्टाइल का आशिर्वात है दोस्तो मतलब हमारे जिन्दगी में हमारे बच्चे जो अपने सपने मार देते हैं सिर्फ और सिर्फ हम लोग नहीं कमा पाते हैं इसलिए मुझे ये आपको बताना है हमारे में दम है कमाने का सिर्फ आगे बढ़ना है आज डिसिजन लेना है कि ये बिजनस मुझे करना है हम भी कमा जाएंगे और हमारे बच्चों की भी सपने पूरे होंगे यह मुझे आपको बताना है इसी के साथ फाइनली मेरा एक commitment मेरी life का मेरे साथ था वो मैं आपको बोलना चाहूंगा जिस दिन मैंने यह बोलन से शादी किया मेरी मिसिस बंबई की है लेकिन वो मेरे साथ एक छोटे से घर में रहती थी थी जहां पर दो लोगों की सिवा ज्यादा लोग नहीं रह सकते और मैं वो देख रहा था और अंदर यांदर जल रहा था कि यारे एक आली होता था और अंदर से कुछ इच्छा थी कि उसकी लाइफ को कुछ ना कुछ देना है जो बंबई से सारी दुनिया को छोड़के मेरे पास आई है तो दोस्तों आप देखिए ये मेरे मैरेज का उस दिन का फोटो है 22 मार्च 1999 ये मेरा मैरेज दे था लेकिन 20 साल बाद 22 मार्च 2019 20 साल बाद जब मेरे शादी का एनवर्सरी था तो ये स्टेज उस दिन जिस इनसान को शादी के दिन स्टेज नहीं था देख सकते हो आप उस इनसान के anniversary का stage आप देख लीजिए ये वो इंसान 22 मार्ज को था और ये 20 साल बाद ये वो इंसान 2019-22 मार्ज को है बले हमारा शादी दोस्तों मंदिर में पहले दिन हुआ था कोई कोई relative नहीं था कुछ नहीं था लेकिन ये जो दिन था 22 मार्ज 2019 दोस्तों बताना चाहूंगा मैं तो कहता हूँ सही में real शादी उस दिन हमारा हुआ real शादी क्योंकि उस दिन मेरे great NTC मिस्टर महले सर और उनकी मिसेस महले मैडम ये दोनों ने शादी के मंगल अस्टकतल बोले थे और हमारा दोनों सरे लोगों ने मिला के मेरे पूरे मायल अस्टाइल परिवार ने उस दिन मेरा शादी करवाया 20 साल बाद मेरा शादी वियल लाइप में जैसा शादी होता है वैसा मेरा शादी हुआ 20 साल बाद ये ताकद ये मायल अस्टाइल ने दिया दोस्तो पाच लोग थे पहले दिन मेरी शादी में और धाई हजार लोग थे ये मेरी लाइफ जिसको एक इंसान शादी का कार्ड नहीं दे सकता था उस इंसान ने धाई हजार लोगों को उस दिन बुलाया था ये ताकद ये मायल अस्टाइल ने दिया दोस्तो जो इंसान दिन का 100, 200, 300 रुपया रोज कमा था तो दोस्तो मैं बताना चाहूंगा मेरे सालगिरा में ज्यादा नई दोस्तो सिर्फ चार लाख रुपया एक दिन का खरچा हुआ शिर्फ और सिर्फ मायल आप्स्टाइल की वजह से दोस्तो तो सिर्फ मायल अस्टाइल के वजह से तो मैं बार-बार यही कहना चाहूंगा क्यी यह इनसान को सपने मालूम ही नहीं थ करिवा उस दिन मैंने एक चीज की जो 20 साल से मेरे दिल में आटक रहा था कि कुछ तो भी करेंगे मेरी मिसेज को एक गिफ्ट दिया दोस्तों हमारे नासिक के सेंट्रल प्लेस मुंबई नाका में समराथ नूकलियस में ये आलिशान नूकलियस समराथ के तीन टावर जो आप सकते हो ऐसे आलिशान टावर में दोस्तों नासिक के एकदम सेंटर प्लेस में मैंने फ्लैक नंबर 1104 11 फ्लोर पे 3BH के लगजरियस फ्लैट शादी के दिन मेरी मिसेज को गिफ्ट किया जिसकी कीमत 80 लैक प्लस रुपीज है दोस्तों ये सिर्फ और सिर्फ हुआ ये माई स्टाइल बिजनस और मेरे डिसीजन की वजे सिर्फ चलिए दिखाता हूँ एक छोटा सा घर जिसके तीन पीडियो में घर नहीं था किसी का वो इंसान आज कौन से घर में रह रहा है क्या देखना चाओगे कोई आवाज देगा तो बहुत बाडिया हो जाएगा क्योंकि मु दुनिया में किदर है वो कुछ पता नहीं है यह मेरी जिन्दगी को चलो मैं आपको दिखाना चाहूंगा यह एक आलीशान एंटरंस है हमारे न्यूक्लियस समराट का गेट एंटरंस उसी के साथ दिखाना चाहूंगा यह हमारा लॉबी और दो प्रिस्टिजियस बढ़िय लिफ्ट हमारे बिल्डिंग के लिए दिया गया है चलिए आते हैं लिफ्ट का बटन दबा के 11 फ्लोर पे वेलकम टू माई होम दोस्तों यह फोटो देख सकते हो जिसको मैंने यह घर गिफ्ट किया कागज पे भी उसी के नाम पे है और दरवाजे पे बाटी भी उसी के ना का है नेम प्लेट भी उसी के नाम का है और काजजाद भी उसी के नाम के मैं यह नहीं बोल रहा हूँ किसी उसको गिफ्ट किया रियल में उसके नाम से ही एगर खरीदा दोस्तों देख सकते हो चलो वेलकम है आप सारे वित हमारे संकेज भाई हमारे दिपक मुननकर और आल जो लोग देख रहे हैं उनको मेरे घर में मैं आप सब का स्वागत करता हूँ आईए मिरे घर में यह एक चोटा सा ऐांटल एंटरंस पे दिया हे जादी सिर्फ एक लाक रुपया उसका कीमत था यह एंटरंस पे लगाया है मेरे घर में आप देख सरो यह चोटा जहाँ पे आप अभी भी देख रहे हो मेरे पीछे चोटा सा मेरा फैमिली आपको दिख रहा है यही फैमिली मेरा एक ड्रीम था दोस्तों कि हर बार हम लोग आप भी करते हो में भी करता हूँ देख लीजे हर बार हम फैमिली निकालते बार बार ग्रूप फोटो निकालते हैं आप देख सकते हो यह मेरा डाइलिंग नों में भी नहीं देखता था जोस्तों यह हर दिन भगवान के दर्शन की बगार हमसा गैलेरी है जहां पर मैंने प्रोग्राम चलता है क्यूंकि मैंने डिसीजन लिया मैं फिर से बोल रहा हूं में की लाइफ को एक बार के सपने पूरे करने का तो एक ही बताना चाहूंगा कि आज मैंने डिसाइड किया कि ये बिजनस करना है लेकिन ये बिजनस ने मुझे इतना दिया कि आज मैं मेरे सिकार जिसका नाम तक मुझे मालूम नहीं था ये बिजनस में आने के बाद कि जागवार कार होती है मेरी जिंद अपनी ही कार है, सही में अपना कार है, तो बिलीव नहीं होता है दोस्तों, आज भी कभी-कभी सपने में सोच आ जाती है कि यार यही यह जिन्दगी सच में मेरी है क्या, यह एक फिल्मी जिन्दगी लगती है, जो फिल्मों में तीन गंटे में दिखती है और खतम हो जाती है लेकिन ये रियल लाइफ आपको दिखा रहा हूँ, ये रियल लाइफ इतनी इंस्पारड है कि मुझे बताने में खुशी होती ही जो मेरा बेटा है जिसका नाम येस डोंगरे, आज आप पुछे आपके घर में आपके बच्चों को आप पूछ लेना दोस्तों, बच्चों को पूछना कि आप क्या बनना चाते हैं, तो कोई भी बच्चा बÅलेगा, डॉप्टर बनना है, इंजिनेर बनना है, आमिता बच्चन बनना है, सचिन तेडुलकर बनना है, सारी दुनिया के चीज़े बताएगा लेकिन वही नहीं बोलेगा कि मेरे बाप के जैसा बनना है, लेकिन मुझे आज फक्र होता है बताने में कि मेरे बेटे को आप कभी भी पूछना उसका एक ही जवाब आएगा मेरे पिता जी के जैसा बनना है. तो सही में वो मेरे जैसा बनना चाता है. इसलिए मैंने भी उसको मेरे ही बिजनस में लिया है और नेक्स जनरेशन करके वो आज मेरे साथ कंदे से कंधा मिला के बिजनस करता है. मैं खुद ITC Plus Gold हूँ और उसने अपने बलबुते पे मैं उसको बिना सपोर्ट अपने बलबु पोस्ट पे होना वो पोस्ट आपके बेटे को नहीं दे सकते हो लेकिन बिजनस में आप 100% आपकी पोस्ट आपके बेटे को दे के उसका करियर बना सकते हो यही मुझे बताना है तो यह से के साथ मैं यही बोलना चाहूंगा कि यह चोटा सा जिंदगी कोशिश किया दोस्तो सर आप जूट हो सच में सही है क्या सच में रियल है क्या तो मुझे ही कभी कभी लगता था कि लोग ऐसा डाउट लेते हैं ऐसी जिंदगी बन गई मतलब सही में हम लोग रियल ट्रैक पे है क्योंकि किसी को भी विश्वास नहीं होता है कि एक रास्ते पे पचास सो रुपया क प्रूब बॉलूँगा कि यह रास्ते पे ही बैटने वाला इनसान है लेकिन इसने रास्ते पे बैटने के भावजुद अपने आसमान के देखे और आपने आपके उपर विश्वास रखा जिनोंने बिजनस दिखाए उनके उपर विश्वास रखा और सबसे बड़ी बात बिजनस के उपर विश्वासिता दोस्तों तो यही कहना चाहूंगा आपने मुझे इतना वक्त दिया आज मैं जो जिन्दगी गुजार रहा हूँ एक ही बताऊंगा लॉक्डाउन ने सबी लोगों को जटका दिया दोस्तों लेकिन माय लाइफटाइल वालों को जटका नहीं लगा इसका एक ही रिजन ये बिजनस में सब्वस जिन्दा रहना सिखाया दोस्तों जिन्दा रहना सिखाया और यही जिन्दगी देने के लिए हमारा पुरा माय लाइफटेल परिवार रेडी है जिन्नों ने आपको ये बिजनस आज दिखाने के लिए लिंक दिया है वो आप आ जाओ और अपनी जिंदगी बनाने की कसम खालो आपके परिवार के सपने पूरे करने की कसम खालो और पाथ साल पार्ट टाइम होगा तो भी चलेगा पाथ साल आप हमारे साथ दीजिए और तीन आईडी से बिजनस स्टार्ट कीजिए यहीं कहूंगा क्यूंकि मैंने दिन एक ID से business start किया था दोस्तों कि पैसे नहीं थे लेकिन आज ऐसे लगता है उस दिन अगर तीन ID से business start कर ले था तो शायद यह इंसान आज जहां पर है उससे कई गुना जादा जगे पर रहता यहीं कहना है जाते जाते फिर से बोलूंगा जिंदगी में हम लोग four wheeler का travel करत है लेकिन सब को यह भी मालूम है four wheel car को four wheel नहीं रहते पाच पाच वील रहते हैं मतलब चार वील चलने के लिए और एक आने सब की गाड़ी के टायर पंचे कर दिये दोस्तों एक ही एक my lifestyle स्टेपनी करके आपनी जिन्दगी में ले लो यही एक स्टेप नहीं आपकी पूरी गाड़ी को आगे बनाके निकाल के लेके जाएगी यही बोलूँगा और उसी के साथ यही पे रुपूँगा जै हिंद जै मायल आजटेल जोस्तों जै जै मायल आजटेल